स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है determinant, और determinant पर ही Cramer का रूल ये डिपेंड करता है। अगर आपको determinant ये टॉपिक समझ में आ गया तो आप क्रैमर का रूल आसानी से समझ सकते हैं। तो चलिए determinant क्या होता है, तो इस टाइप का जो रिप्रेजेंटेशन है ये determinant है। इसके अंदर अगर हम बताएं, अगर हम देखेंगे तो ये जो है ए बी ये एक रो है और सी डी एक रो है, ये रोज़ हैं। और उसी तरीके से ए सी एक कॉलम है और बी डी एक कॉलम है। इसके अंदर दो रोज़ हैं और दो कॉलम है, हर कॉलम में दो एलिमेंट है, इस वजह से इस determinant का डिग्री टू है। ओके, determinant के अंदर जो ए बी सी डी जो आपको नज़र आ रहे हैं ये रियल नंबर्स होते हैं। Okay student, real numbers, real numbers यानी कि एनी नंबर्स, कोई भी नंबर्स तो रियल नंबर्स होते हैं। तो इसके अंदर हमने आपको बता दिया रोज़ क्या होते हैं और कॉलम क्या होता है। अब हम देखेंगे determinant की डिग्री भी हमने देख ली है। अब हम देखेंगे determinant को किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर ए बी सी डी एक determinant है, तो आप यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ए का मल्टीप्लिकेशन डी के साथ होगा और बी का मल्टीप्लिकेशन सी के साथ होगा। तो यानी कि यहाँ पर ए मल्टीप्लाइड बाय डी और बी मल्टीप्लाइड बाय सी, और इन दोनों के दरमियान जो साइन रहेगी वो माइनस साइन रहेगी। इस तरीके से A D minus B C ये determinant का, इस determinant को इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। और एक चीज़ आपकी मालूमात में हम इजाफा करते हैं कि जो determinant होते हैं, determinant को कैपिटल लेटर से आप रिप्रेजेंट करते हैं। ए बी सी डी ये कैपिटल लेटर से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, determinant A, determinant B, determinant C. चलिए determinant को जैसे कि हमने बताया कि determinant किस तरीके से सॉल्व करते हैं, अब एक दो चार हम Solved एग्जांपल देख लेते हैं determinant को सॉल्व करने के। अब जैसे कि यहाँ पर एक एग्जांपल है, determinant ए को आपने को सॉल्व करना है फाइव थ्री सेवन नाइन ये determinant. तो जैसे कि मैंने आपको बताया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आपको करना है। फाइव का मल्टीप्लिकेशन हम नाइन के साथ करेंगे, माइनस थ्री का मल्टीप्लिकेशन सेवन के साथ करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आपको सब में पहले फाइव इंटू नाइन ही करना है और थ्री इंटू सेवन ही करना है। अगर आप पहले थ्री इंटू सेवन करेंगे बाय बाद में फाइव इंटू नाइन करेंगे तो वो आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव माइनस थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। चलिए फोर्टी फाइव में से अगर आप ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर। तो this is the answer of this determinant. चलिए नेक्स्ट determinant है, Minus eight, minus three, two और फोर, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम सेकंड वाली determinant को सॉल्व करते हैं। तो सेकंड वाली जो determinant है, सब में पहले आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस एट को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फोर से, माइनस और ये माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू से। ओके स्टूडेंट, माइनस एट को जब फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी टू और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स। चलिए थर्टी टू में से सिक्स माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो minus twenty six is the answer of this determinant. Okay student, now let's move to the third question. देखिए स्टूडेंट, थर्ड क्वेश्चन में टू रूट थ्री नाइन और टू थ्री रूट थ्री इस determinant को आपको सॉल्व करने का है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, टू रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री रूट थ्री से, माइनस नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से। क्लियर? तो टू को टू रूट थ्री को थ्री रूट थ्री से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आप क्या करेंगे, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, और रूट थ्री को जब रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर मिलेगा थ्री। ओके स्टूडेंट, एक मरतबा और जो है हम आपको समझा देंगे, ये टू को आपको क्या करना है, इस थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो टू थ्री ज़ा सिक्स, इस रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना है। जब रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया जाता है रूट नाइन आता है, और नाइन का रूट निकाला तो आपको मिलता है थ्री, ये हो जाएगा नाइन टू ज़ा eighteen. Okay, now six three ज़ा एटीन माइनस नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, ये हो गया eighteen minus eighteen, zero is the answer of this determinant. Clear student? जब तक आपको determinant सॉल्व करने नहीं आएगा तब तक आपको क्रैमर का रूल समझ में नहीं आएगा। तो चलिए क्रैमर का रूल भी हम सीखते हैं। चलिए स्टूडेंट, अगला हमारा जो मेथड है determinant method, जिसको Cramer's Rule भी कहा जाता है। अब Cramer's Rule में आपको क्या करना पड़ता है, simultaneous equation यानी कि पेयर ऑफ linear equation से दो तीन determinant आपको बनाने पड़ते हैं। तो आप किस तरीके से determinant आप बनाएंगे ये simultaneous equation से, तो अब हम देखने वाले हैं। तो सब में पहली जो determinant बनेगी वो उस determinant का नाम हम देंगे डी। अब डी को आप किस तरीके से बनाएंगे वो देखिए। तो सब में पहले आपको क्या करना है, ये जो simultaneous equation है A one X plus B one Y is equal to C one, एक simultaneous equation है, और दूसरी A two X plus B two Y is equal to C two, ये दूसरी साइमल् दूसरी इक्वेशन है linear equation. अब इन दोनों इक्वेशन से जो है आपको determinant फॉर्म करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो सी वाला टर्म है, सी वाले टर्म को जो है आपको यहाँ पर निगलेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि आपको इसको नहीं देखना पड़ेगा। तो जो डी वाली जो determinant रहेगी वो रहेगी A one B one A two B two. देखिए स्टूडेंट ध्यान से देखिए, अगर ये मेथड आपको समझ में आ गया तो आगे का प्रोसीजर बहुत इजी है। ओके, अब जो दूसरी determinant आपको बनाना है वो है Dx। अब Dx में क्या करना है आपको, x वाले टर्म को आपको निगलेक्ट करना है। निगलेक्ट करना है मतलब यानी कि जो है x वाले टर्म को आपको कंसीडर नहीं करना है, क्योंकि हम यहाँ पर Dx बना रहे हैं। तो अब इसकी जो determinant अब जो बनेगी वो रहेगी, अब यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, C one B one C two B two. Okay student ध्यान से देखिए, इस तरीके से आपको determinant, इस तरह आपको determinant बनाना है। जो अगली वाली जो determinant रहेगी उसका नाम आप देंगे Dy, और Dy वाली determinant के लिए अब क्या करेंगे आप, y वाले टर्म को कंसीडर नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ये y वाले टर्म को कंसीडर नहीं करेंगे, तो आपकी जो determinant बनेगी A one C one और A two C two. Okay student, अब यहाँ पर देखिए, जब हम determinant D बना रहे थे तो उस वक्त आपने क्या किया, ये वाले टर्म को, सी वन वाले टर्म को आप कंसीडर नहीं किए, आपने बना दी A one B one A two B two. Okay student, A one B one A two B two. उसके बाद जब आप डी एक्स determinant बना रहे हैं इस वक्त आपने क्या किया, एक्स वाले टर्म को आपने नहीं देखा और यहाँ पर थोड़ी सी determinant किस तरीके से बनी, C one B one C two B two, यानी कि C one B one C two B two. तीसरी वाली जो determinant आप dy बना रहे थे इस वक्त y वाले टर्म को आप कंसिडर नहीं किए थे और आपकी determinant बन गई थी A one C one A two C two, ये Dy वाली term A one C one A two C two. तो इस तरीके से आपको तीन determinant बनाना है और उनको उसके बाद सॉल्व करना है। अब इसके बाद जो है आपको छोटे से दो फॉर्मूले यहाँ पर जो है यूज़ करना है। एक फार्मूला जो है x मालूम करने के लिए रहेगा, तो x वाला फार्मूला जो रहेगा वो रहेगा dx अपॉन d और y वो फार्मूला रहेगा dy अपॉन d। ओके, ये दो फार्मूले आपको यूज़ करना पड़ेगा। चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन देखने के बाद जो है simultaneous equation को सॉल्व करते हैं। आपको कंप्लीटली समझ में आ जाएगा, पूरा क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाएगा, पूरा मेथड आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए ये simultaneous equation यहाँ पर दी गई, यानी कि pair of two linear equation यहाँ पर दिया गया है। तो सबसे पहले ये linear equation हम लिख लेते हैं और equation वन और टू इनको हम नाम दे देते हैं। इस तरीके से five x plus three y is equal to minus eleven equation number one, two x plus four y is equal to minus ten equation number two. अब एट, तो ये मिल गया आपको dy। ओके, तो चलिए यहाँ पर जो है थोड़ा सा हम लिख लेते हैं। आपको d क्या मिल गया, Dx क्या मिल गया और dy क्या मिल गया। तो आपको d का वैल्यू मिल गया है 14, Dx का वैल्यू आपको मिल गया है माइनस फोर्टीन और dy का वैल्यू मिल गया है आपको माइनस ट्वेंटी एट। ओके, अब यहाँ पर फार्मूले, जैसे कि मैंने आपको दो फार्मूले बताया था, यानी कि x का वैल्यू मालूम करने के लिए आपके पास फार्मूला है dx upon d। ओके, अब यहाँ पर dx upon d, then x is equal to dx का वैल्यू क्या है minus fourteen, what is the value of d, fourteen, तो फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन वन ज़ा fourteen, then x is equal to आपको मिल जाएगा आंसर माइनस वन। ओके, तो x is equal to minus one clear है, यहाँ तक समझ में आ गया आपके। तो y के वैल्यू मालूम करेंगे तो फॉर्मूला है dy upon d, then y is equal to dy, dy का वैल्यू है माइनस ट्वेंटी एट और d का वैल्यू क्या मिल गया है अपने को fourteen, then y is equal to what, fourteen one ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन टू ज़ा twenty eight, then y is equal to minus two. इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि जब किसी आपको इक्वेशन का सोल्यूशन मालूम करना है और इक्वेशन के अंदर x और y वैल्यूज़ हैं तो आपको x और y के वैल्यूज़ मालूम करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर x का वैल्यू मिल गया माइनस वन और y का वैल्यू मिल गया माइनस टू। तो आप यहाँ पर लिखेंगे the solution of the given simultaneous equation is x is equal to minus one and y is equal to minus two. तो ये था क्रैमर्स का मेथड, Cramer's Rule था जिसको हमने जो है समझा है। We hope that you have understood the complete solution and all your doubts have been cleared. So keep watching our videos.